हेलो दोस्तों, this is Krishna Vashisht और आप मुझे सुन रहे हैं आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल जिसका नाम है टेट स्क्रू। और दोस्तों आज हम करने वाले हैं Kohlberg moral development के अंदर पोस्ट conventional stage को हम कवर करेंगे। इसकी जो प्री conventional stage है और जो conventional stage है वो वीडियोस ऑलरेडी मैं बना के अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब पर और आप उनको देख सकते हैं। और if you are new on this platform please do subscribe my channel, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है और मैं फुल ऑफ एनर्जी के साथ वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ। तो जैसे कि मैंने आपको बताया पोस्ट conventional stage, आ, ये स्टेज, आ, ये जो Kohlberg moral development की जो ये पूरी थ्योरी है, आ, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है CTET के you know exam को देखते हुए, या फिर आ, आप किसी भी you know state के टेट के एग्ज़ाम की अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है। एक थोड़ा सा रिकैप मैं आपको दे देता हूँ कि Kohlberg moral development में बेसिकली तीन मेन स्टेज होती हैं और एक जो स्टेज है जैसे कि प्री conventional stage है तो इसकी दो सब स्टेज हैं। ऐसे ही conventional stage की फिर से दो सब स्टेज हैं और पोस्ट conventional stage की फिर से दो सब स्टेज हैं। अगर सब स्टेज की बात करें तो टोटल छः सब स्टेज हमें यहाँ पे पढ़नी पढ़नी पड़ती हैं। तो जो पहली स्टेज है वो छोटे बच्चों के लिए होती है, प्री conventional stage, और ऑलमोस्ट टिल नाइन ईयर्स तक वो स्टेज होती है। और उसके बाद एडोलेसेंस की स्टेज आती है जो कि conventional stage होती है, जिसके ऊपर मैंने लास्ट वीडियो बनाया है। और लास्ट में जो conventional stage, post conventional stage होती है, जो कन्वेंशनल के बाद स्टेज होती है, वो एडल्टहुड की होती है। ठीक है, तो काफ़ी कम चांसेस होते हैं बेसिकली इस पर्टिकुलर स्टेज से क्वेश्चन पूछा जाए, क्योंकि मोस्टली लगभग लगभग एडोलेसेंस तक हमारा सिलेबस होता है, लेकिन फिर भी ये स्टेज अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो let's start, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। At this post conventional level the individual moves beyond the perspective of his or her own society. ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि जो भी पर्सन होता है वो अपने को छोड़ के बेसिकली दूसरों के पर्सपेक्टिव पर ज़्यादा ध्यान लगाता है। जैसे फॉर एग्जांपल वो ये चाहता है कि भाई अगर एक रूल है, वो रूल सोसाइटी के अंदर चला हुआ है, सब उसको फॉलो कर रहे हैं, लेकिन उस रूल को अगर हम सपोज करो कि एक दिन ऐसा आया कि एक ऐसा सर्कमस्टांसेस हमारे आसपास बन गया कि उस रूल को हमें ब्रेक करना पड़ रहा है किसी दूसरे के खातिर, दूसरे की जान बचाने के लिए, हमें अगर उस रूल को तोड़ना पड़ जाए तो definitely we should break down that rule, हमें उस रूल को तोड़ देना चाहिए। तो ये एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दिया इस पोस्ट conventional stage के अंदर कि पीपल क्या सोचते हैं। देखो दोस्तों, समझना बहुत आसान है यहाँ पे, अगर आप तीनों ही स्टेज को को रिलेट करके चलोगे तो आपके लिए समझना बहुत आसान हो जाएगा। conventional stage जो प्री conventional stage होती है उसमें जो हमारी मोरल डेवलपमेंट होता है वो बेसिकली हमारा नहीं होता। हम एज जब हम छोटे बच्चे होते हैं तो हम दूसरे के एथिकल को या दूसरे के रूल्स को हम फॉलो करते हैं, उनके एडिकेट्स को हम फॉलो करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हम इतने मैच्योर नहीं होते इंटेलेक्चुअली कि हम इन चीज़ों को खुद कर पाएँ। जब हम conventional stage में जाते हैं तो हमारा जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो हो चुका होता है और हम थोड़े से मैच्योर हो, हो चुके होते हैं। वहाँ पे हम अपने बारे में सोचते हैं, हम अपने बारे में सोचते हैं, वहाँ पे हम अपने बारे में सोचना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद जब हम पोस्ट conventional stage में जाते हैं तो हम हमारे अंदर मैच्योरिटी आ चुकी होती है, क्योंकि ये जो ये स्टेज है ये एडल्टहुड की स्टेज है। तो हमारे अंदर इतनी मैच्योरिटी आ चुकी होती है कि हम अपने बारे में नहीं सोचते हैं वहाँ पे। बेसिकली हम जो हैं दूसरों के बारे में सोचने स्टार्ट करते हैं, दूसरों की भलाई के बारे में हम सोचते हैं कि भाई सपोज करो अगर एक आ, कोई पर्सन है उसकी हम जान बचा रहे हैं, तो अगर हम एक रूल को तोड़ना पड़ रहा है तो basically we should break down that rule. या फिर जब थोड़े से और अगर हम मैच्योर होते हैं तो हम पूरी सोसाइटी के बारे में सोचते हैं, या फिर पूरे ऑल ओवर कंट्री के बारे में, मानवता के लिए हम सोचते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये एक ऐसी स्टेज है बच्चों जहाँ पे Kohlberg ने ये कहा है कि बहुत ही कम, मतलब फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट पीपल जो लास्ट की जो सिक्स्थ स्टेज है वहाँ तक पहुँच पाते हैं। बहुत ही कम ऐसे पर्सन होते हैं जो इस conventional stage में एंटर करते हैं। और जो लास्ट की स्टेज होती है सिक्स्थ स्टेज, वहाँ पे तो बहुत ही कम परसेंट पर्सन होते हैं जो कि बहुत ही जो महान पुरुष हैं हमारे, जैसे कि महात्मा गांधी हो गए, आ, हमारी सोसाइटी में जो हमारे कल्चर के अंदर हैं, हम हमारे you know Bharat देश में हैं, जैसे कि भगत सिंह, सरदार भगत सिंह हो गए, जिन्होंने अपनी जान की परवाह ना करते हुए पूरे मानवतावाद यानी कि पूरे हमारे देश में कितने you know person रहे होंगे उस टाइम, करोड़ों, करोड़ों के लिए, करोड़ों की जानों के लिए उन्होंने अपनी जान कुर्बान कर दी देश के लिए। तो उन्होंने बेसिकली कितना बड़ा काम किया, मतलब अपनी जान की परवाह ना करते हुए उन्होंने वो काम किया, ठीक है। करोड़ों देशवासियों की जान उन्होंने बचाई, हमें आज़ाद कराया। ऐसे महात्मा गांधी हो गए, जितने भी हमारे क्रांतिवीर हैं, महान पुरुष हैं, या फिर और दूसरे देशों के जो you know महान पुरुष हैं, ग्रेट पर्सनैलिटी, जो अपने बारे में ना, ना सोचते हुए और मानवतावाद के बारे में सोचते हैं। तो ऐसे ऐसे पर्सन तो आपको पता ही होंगे, बहुत ही कम होते हैं। उनकी मैच्योरिटी तो बिल्कुल बियॉन्ड होती है, हमारी मैच्योरिटी से बहुत ज़्यादा उनकी मैच्योरिटी होती है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है ये आपको याद रहेगा। बड़ा सिंपल मैंने आपको बताने की कोशिश करी है, ठीक है। Morality is defined in terms of abstract principles. Morality is defined in terms of abstract principles and values that apply to all situations and societies. तो यहाँ पे हम एब्स्ट्रैक्ट प्रिंसिपल्स के बारे में सोचते हैं। The individual attempts to take the perspective of all individuals. ठीक है। People who have reached this stage of development are concerned with the innate rights of the humans. जो पीपल इस स्टेज में एंटर करता है वो दूसरे ह्यूमन बीइंग के बारे में सोचना स्टार्ट करता है, ठीक है। हाँ, उनके अधिकारों के बारे में सोचना स्टार्ट कर देता है। जैसे आज़ादी हमारा आ, हमारा you know जन्मसिद्ध अधिकार है, you know ऐसे हमारे क्रांतिवीर सोचते थे। तो सरदार भगत सिंह ने अपने साथियों के साथ जो you know कुर्बानी दी, आ, तो उन्होंने यही सोचा कि हम हमारी जो जान है, केवल हमारी जान तो जा रही है ना, लेकिन इसके पीछे जितने भी यंग you know person हैं, हमारे देश के जो नवयुवक हैं, नौजवान हैं, वो इस चीज़ के पीछे कितने अट्रैक्ट होंगे कि देखो एक जो ये पर्सन है ये फांसी पर चढ़ रहा है हमारे लिए। तो एक उनके अंदर एक इनेट, उनके अंदर एक you know एक पावर आ जाएगी कि वो अंग्रेजों से लड़ सकें, ठीक है, वो प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर देंगे। ऐसा सोचा उन्होंने। तो मानवतावाद के लिए उन्होंने काम किया basically, and guided by their own ethical principles. तो इनके जो प्रिंसिपल्स हैं इनके खुद के होते हैं, एथिकल होते हैं, और ये नॉर्मल पीपल से ऊपर होते हैं, ठीक है। तो ये है पोस्ट conventional stage के बारे में मैंने आपको बताया। आइए अब डिस्कस कर लेते हैं बेसिकली इनकी सब स्टेज के बारे में। तो पहली जो सब स्टेज है वो है सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन, जो कि फिफ्थ स्टेज है। अगर आप स्टार्टिंग से देखेंगे, जो कि फिफ्थ स्टेज है, इसमें थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं। वैसे मैं एक एग्जाम्पल के बारे में आपको बताऊँगा, एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ तो एग्जाम्पल से थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगा आपको। सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन, इस स्टेज में बेसिकली एडल्ट क्या सोचता है कि भाई बेसिकली किसी की जान से ज़्यादा कुछ नहीं है। सपोज करें कि आ, हमारी सोसाइटी में हमें ये बताया गया है कि भाई हमें रेड लाइट जंप नहीं करनी, ये एक रूल को तोड़ने वाली बात हो जाएगी अगर हम रेड लाइट को जंप कर रहे हैं, अगर हम उसको क्रॉस कर रहे हैं तो, ठीक है। और आपको पता है कि भाई ये इलीगल है और इस पे हमारा चालान भी कटता है, ठीक है। सोसाइटी में एक रूल है, सभी उसको फॉलो करते हैं, ऑलमोस्ट सभी पर्सन उसको फॉलो करते हैं। फिर भी एक दो पर्सन, एक दो परसेंट ऐसे रहते हैं जो कि जिनको काफ़ी जल्दी लगी रहती है, वो इस रूल को फॉलो नहीं करते। लेकिन आपने देखा होगा कि रेड लाइट को जंप कोई नहीं करता, ठीक है। अच्छा, मान लो एक दिन आप आ, आपके पास आपकी गाड़ी में एक you know suppose करें कि एक महिला बैठी हुई है और उसको लेबर पेन स्टार्ट हो गया, वो प्रेग्नेंट है और उसको लेबर पेन स्टार्ट हो गया, उसको दर्द हो रहा है, वो वो पेन में you know उसको पेन इतना ज़्यादा हो रहा है कि वो you know वो टॉलरेट नहीं कर पा रही है, ठीक है, उसको सहन नहीं कर पा रही है, इतना उसको दर्द हो गया। और आप गाड़ी चला रहे हैं उस टाइम, आप गाड़ी चला रहे हैं, ठीक है, आप हॉस्पिटल उसको लेके जा रहे हैं, अब इतने में उसको इतना ज़्यादा पेन हो रहा है कि भाई उसके जान पर बात ना बनाए, तो आप क्या करेंगे? आपके सामने रेड लाइट है, आपने गाड़ी रोकी हुई है, तो भाई आप क्या करेंगे? अब आप सोचेंगे कि यार मैं क्या करूँ, मैं अगर रेड लाइट को क्रॉस करूँगा तो ये भी एक प्रकार से रूल को तोड़ने वाली बात हो जाएगी, और मैं ऐसे भी नहीं कर सकता कि भाई इस महिला को मैं इस पेन में छोड़ दूँ, हो सकता है कि कल को कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो फिर आप इस स्टेज में जो पर्सन होगा वो ये सोचेगा कि छोड़ो यार, आ, अब यहाँ पर क्या है, जान के ऊपर बात है कि आप जो है रूल को डेफिनेटली ब्रेक करेंगे ही करेंगे, रेड लाइट को जंप करेंगे ही करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको उस महिला की जान बचानी है। आपको, आप ये सोचेंगे कि मैं टाइमली इस महिला को हॉस्पिटल पहुँचा दूँ, ठीक है, तो आप डेफिनेटली रूल को वहाँ पे ब्रेक करेंगे। तो अब देखो हुआ क्या, आपने रूल ब्रेक किया, आपने रूल को ब्रेक किया, ठीक है, तो इसी, इस स्टेज का नाम है सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन। डेफिनेटली थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। Individual rights determine behaviour, the individual views laws and rules as flexible tools for improving human purpose. ठीक है कि भाई ठीक है, जो लॉज हैं हमारी सोसाइटी के लिए अच्छे होते हैं, ठीक है, डेफिनेटली बने हुए हैं, सब उनको फॉलो करते हैं। Given the right situation there are expectation to rules.
एक्सेप्शंस टू रूल्स, ठीक है, sorry, exception to rules. When laws are not consistent with individual rights and the interest of majority, they do not bring about good for people and alternatives should be considered. ठीक है, तो अगर किसी एक रूल को तोड़ने के लिए हम कि, एक इंडिविजुअल की जान बचाने के लिए अगर हमें सोसाइटी में एक रूल को तोड़ना पड़ रहा है तो डेफिनेटली हमें वो चीज करनी चाहिए। तो ये इस तरीके से सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन में कहा गया है। इस एग्जाम्पल से मैंने आपको समझाया है। किसी एक पर्सन की अगर आप जान बचा रहे हो और आपको साइड में झूठ भी बोलना पड़ रहा है तो definitely you should go for the lie. आप झूठ बोलो, ठीक है, कम से कम एक झूठ उसकी जान से बड़ा तो नहीं है, ठीक है, कम से कम उस पर्सन की आप जान तो बचा पा रहे हो। तो ये है बच्चों सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद बात करते हैं यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल ओरिएंटेशन की। यूनिवर्सल एथिकल स्टेज की बात करते हैं। According to Kohlberg this is the highest stage of functioning, ठीक है, उन्होंने कहा कि भाई ये हाईएस्ट स्टेज है and he claimed that some individual will never reach this level. और उन्होंने ये दावा किया कि भाई ये इतनी हाईएस्ट स्टेज है कि कुछ इंडिविजुअल यहाँ तक नहीं पहुँच सकते, I mean most of the individual यहाँ तक नहीं पहुँच सकते। At this stage the appropriate action is determined by one's self chosen ethical principle. These principle are abstract and universal in application. जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया था ब-, सरदार भगत सिंह का, कि उन्होंने अपनी जान की परवाह ना करते हुए देशवासियों के लिए अपनी जान को कुर्बान कर दिया। ऐसे थे हमारे सरदार भगत सिंह। या जितने भी महापुरुष हैं जैसे सुभाष चंद्र बोस, उन्होंने भी अपनी जान की परवाह ना करते हुए, ठीक है। तो जो इंसान you know मानवतावाद के लिए काम करे वो इस स्टेज के अंदर चलता है, यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल ओरिएंटेशन, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कुछ, अ, you know एक साल पहले एक वीडियो बनाया था इस स्टेज पर, वहाँ पे मैंने आपको एक, एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल दिया था कि जैसे फॉर एग्जांपल एक बच्चा है, वो बच्चा कहीं पर बैठा हुआ है अपने पापा के साथ, ठीक है, और साथ में एक प्लेग्राउंड में बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं। अब वहाँ पे एक पर्सन जो है उसके पास बंदूक है, गन है उसके पास, और वो उन प्ले वहाँ वो प्लेग्राउंड की तरफ जा रहा है और बच्चे ने ये महसूस कर लिया कि जो बच्चे प्लेग्राउंड में खेल रहे हैं उनकी जान को खतरा है। अब ये जो पर्सन है जो प्लेग्राउंड की तरफ जा रहा है बंदूक लेके, वहाँ पे उन सारे बच्चों को मारेगा।
तो हुआ क्या, वो बच्चा खड़ा हुआ और जाके जो है उसने शोर मचा दिया उस पर्सन के पास जाके, ठीक है। इतने में भीड़ इकट्ठा हो गई और उस पर्सन को पकड़ लिया गया। तो अब जो छोटा बच्चा है वो उसने क्या किया, उसने अपनी जान की परवाह ना करते हुए बेसिकली उसने ये भी नहीं सोचा कि यार ये वो प्लेग्राउंड में उन बच्चों को गन नहीं मारेगा, ये पहले मुझे मारेगा। तो उसने ये नहीं सोचा, उसने वहाँ पर जाकर के उसने वहाँ पर जाकर के उस पर्सन को पकड़वाया, ठीक है। तो वो जो बच्चा है वो इस स्टेज में चल रहा है, यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल के अंदर वो चल रहा है। वो अपनी जान की परवाह ना करते हुए उसने कितने बच्चों की जान बचाई है, ठीक है। तो ये है यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल। ओके, तो दोस्तों आई होप कि आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा, जहाँ पर मैंने आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है पोस्ट conventional stage. हालाँकि क्वेश्चन इस पर आ, बहुत ही रेयर कम ही आता है, मतलब मैंने देखा नहीं आज तक, लेकिन मे बी जो ये वाली स्टेज है सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ये ऑप्शन में जरूर आती है किसी ना किसी, तो आपको पता होना चाहिए कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन या फिर यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल क्या होता है, ठीक है। I hope कि आपको आज का वीडियो काफ़ी फ्रूटफुल लगा होगा, और प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, और लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही बहुत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।